हेलो जी, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सब? और मैं Renu एक नए वीडियो में वेलकम कर रही हूँ आप सबका। और पहले तो मैं आप सबको बता दूँ कि दिन में आज व्लॉग नहीं आया था क्योंकि मैं घर पर नहीं हूँ, हम लोग कहीं बाहर आए हुए हैं। तो अब कहाँ आए हुए हैं वो सारी अपडेट तो मैं नेक्स्ट व्लॉग में आपको देती हूँ, लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि ये वाला व्लॉग जो है, लास्ट व्लॉग आपने देखा था स्टेज तक, उसी व्लॉग का आगे का पार्ट है। तो आप देख रहे होंगे यहाँ पर फेरे शुरू हो चुके हैं और कन्यादान और वगैरह वो होता है सिंदूर, वो सारी रस्में फेरे सब कुछ यहीं पर होना है। और ये एक स्पेशल पार्ट होता है हर एक कपल की लाइफ का। तो मैंने सोचा मैं आप लोगों के साथ में ये मेरा मेरी ज़िंदगी का स्पेशल पार्ट है वो भी मैं शेयर करूँ। तो यहाँ पर जो फेरे थे ना वो शुरू हुए हैं और यहाँ जब फेरे शुरू होने के बाद में ना बीच में स्थान परिवर्तन किया जाता है, मतलब जो वर है ना उसको दूसरी साइड में बिठाया जाता है, वधू को दूसरी साइड में, कहते हैं ऐसे वामांग बोलते हैं इसको। और मुझे कंप्लीट इसका इतना नॉलेज भी नहीं है, शर्मा जी को ज़्यादा नॉलेज है। और यहाँ पर मांग भरी जा रही है तो मैंने वो वाला भी शूट आपके साथ में शेयर किया। और पीछे आप देख रहे होंगे हम दोनों के बीच में बैठा है अरुण मेरा भाई, पीछे आरती है शर्मा जी के पीछे, और मेरे पीछे मेरी ननद है बड़ी वाली। तो ये जो यहाँ का जो टाइम था ना, ये वाला मोमेंट था ना, मैं इस लाइफ मतलब होता है ना कि लाइफ का सबसे इमोशनल मोमेंट था मेरा। पता है ज़्यादातर लड़कियाँ बहुत ज़्यादा खुश होती हैं अपनी शादी में और सपने होते हैं ना, हर एक के सपने होते हैं। लेकिन मेरे साथ क्या था, मेरी शादी से कम से कम पंद्रह बीस दिन पहले ही मुझे जो सीरियस वाली टेंशन होती ना वो शुरू हो चुकी थी। पहले से टेंशन तो होती है, लेकिन सीरियस वाली पंद्रह बीस दिन पहले ही शुरू हो गई थी। क्यों हो गई थी वो मैं वीडियो में आगे बताऊंगी, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर शर्मा जी जो हैं वो खाना वाना मतलब खाते हैं ना, वो वाला टाइम आ चुका है, खाना खा रहे हैं। तो मेरे को इन्होंने सिर्फ एक ये गुलाब जामुन खिलाया था और मैंने इनको ये वाला पीस खिलाया था। उसके बाद में जितने भी लोग थे ना आप देखोगे सब इन्हीं को खिलाने लगे और मुझे किसी ने पूछा तक नहीं, ठीक है। मतलब कि मेरा भाई, खुद का भाई और बहन भी बैठे थे, इन्होंने भी मेरे को नहीं पूछा। ये पास में मेरे जो एकदम बराबर में बैठी है ना, मेरी मासी की बेटी है, छोटी सी जो बच्ची दिख रही है, अभी तो ये काफ़ी बड़ी हो चुकी है, तो इसने भी मेरे को नहीं खिलाया। मतलब मैं पूरे टाइम भूखी ही रही थी, मुझे खाली एक गुलाब जामुन का पीस ही मिला था और एक छोटा मोटा और बस, और कुछ नहीं। जो ये दूसरा पीस है मेरा भाई खिला रहा है ये, बस और कुछ नहीं। तो अब मैं क्या बता रही थी आपको कि मेरी शादी से पहले बीस पंद्रह बीस दिन पहले मुझे जो सीरियस वाली टेंशन थी वो क्या हो गई थी पता है। हर एक लड़की जो मेरी वाली स्टेज पर होती है, मतलब यूँ होता है ना कि मम्मी के पास में मैं रहती थी, आरती रहती थी और अर्जुन रहता था। फिर जैसे मेरी शादी हो रही थी मुझे ये हो गया था कि अब मेरी मम्मी के पास कैसे चलेगा मम्मी का, मतलब वो होता है ना दिमाग में, आप लोग समझ सकते हो कि अब मम्मी के पास, बहन भाइयों के पास में, मुझे लगता था कि मैं बहुत ज़्यादा मेरे लाइफ में मेरे बहन भाइयों के इसलिए, मेरी मम्मी के लिए इम्पोर्टेंस जो है ना मेरी बहुत ज़्यादा है। और ये मेरे बिना रहेंगे तो इनको काफ़ी डिफ़िकल्टीज फेस करनी पड़ेंगी, इस तरीके का मुझे लग रहा था। और बीकानेर में ये लोग रहते थे तो वहाँ पर यूँ मतलब सोच भी सकते हैं आप लोग भी, अरुण इनके पास नहीं रहता था, अरुण यहीं पर रहता था मेरे ननिहाल में। तो मुझे वही टेंशन खाई जा रही थी कि अब मेरी शादी के बाद में मैं चली जाऊँगी तो कैसे होगा, कैसे चलेगा, हर एक चीज़ की टेंशन थी। तो वो जो खुशी होती है ना, वो खुशी मेरे चेहरे पर आपने देखी होगी मेरी शादी में कहीं पर नहीं है। मतलब कहीं पर भी आप मेरे को देखेंगे तो मुझे आप लोग ये देखेंगे कि मैं इस शादी में, इस शादी को शादी ना मान करके मेरे लिए एक ये हो रहा था कि कैसे करूँ। और ये देखिए मेरे को जो शादी में गहने डाले गए थे वो दिखाती हूँ। वैसे तो ये गहने अभी तो मैंने मतलब वो मेरे पास नहीं है, लेकिन ये मेरी शादी में मेरे को स्त्री धन जो होता है ना वो डाला गया था। मेरी चार चूड़ियाँ थी, ये शर्ट मेरे गले का और जो भी सामान था मैंने आपको दिखाया ही, इस तरीके का ये सब कुछ डाला गया था। और यहाँ पर जब विदाई से पहले हम लोगों की क्या होता है, तिलक वगैरह होता है, तो वो तिलक किया जा रहा है यहाँ पे। और जो पंडित जी जो है ना उनकी तरफ से भी होता है, और यहाँ पर जिनके भी दामाद होते हैं ना उनकी तरफ से भी होता है। मतलब ज़रूरी नहीं है शर्मा जी के ही होगा, जो जो दामाद जिसके भी हैं उन सबको यहाँ पर तिलक किया जाता है इसी टाइम पर। तो वो सब इसी तरीके से तिलक हो रहे हैं और बस इसके बाद में हो जाएगी विदाई, जिसको देखकर हर एक लड़की क्या आदमी क्या हर एक बंदा रोने लग जाता है। मतलब ज़िंदगी का सबसे इमोशनल पार्ट जो होता है ना वो यही विदाई होती है। एक लड़की पूरी ज़िंदगी अपने माँ बाप, मतलब जब तक उसकी शादी होती है ना, बचपन से लेकर के पैदा होती है तब से लेकर के और वो बड़ी होती है तब तक अपना सारा टाइम अपने माँ बाप के घर में गुजारती है। और फिर ये मिनटों में चंद रस्मों के साथ में और वो घर उसका घर नहीं रहता, उसका घर बदल जाता है, उसका सब कुछ बदल जाता है। तो ये सारी चीज़ें एक मिनटों में कैसे बदल जाती हैं वो सब आप विदाई से सीख सकते हैं, विदाई को देख करके समझ सकते हैं, एक लड़की की ज़िंदगी को देखकर समझ सकते हैं। मिनटों में रिश्ते बदल जाते हैं और साथ ही साथ में फीलिंग्स बदल जाती हैं, रातों रात बदलती हैं फीलिंग्स। आप खुद सोच कर देखना, अगर आप एक लड़की हैं तो आप खुद सोच कर देखना कि रातों रात कैसे फीलिंग्स बदल जाती हैं। शादी होते ही सिर्फ और सिर्फ एक बात समझाई जाती है कि वही अब तुम्हारा परिवार है। मतलब होने को ये परिवार भी ससुराल वाला परिवार के साथ साथ मायके वाला परिवार होता है, लेकिन वही एक चीज़ आप सोच कर देखना कि कितना हद तक होता है। आप खुद सोच सकते हो कि हक तो बस वहीं रहता है, यहाँ पर तो सिर्फ नाम बच जाता है, है ना। और वो लोग कहते हैं क्या, वो कहावत आपने सुनी होगी ना कि दूसरे घर से आई है। हकीकत तो यही है, बाकी भाई सबका अलग-अलग होता है। मैंने तो जितना देखा सुना और समझा उतना मैंने आपके साथ में शेयर किया।
और ये वाला मोमेंट है ना, मेरे को हमेशा बहुत ज़्यादा इमोशनल करता है, हमेशा वही होते हैं ना रोने की जैसी वो होती है ना। हालांकि मैं मेरी विदाई में नहीं रोई थी। मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, मेरी क्या आदत है कि मेरा परिवार जब सामने होता है और मुझे लगता है कि मेरा परिवार मुझे देखकर रोएगा, मैं नहीं रोती हूँ। आपने पीछे भी देखा होगा, कितने भी वीडियोज मेरे देखे हैं उनमें देखा होगा, कभी भी कोई मुश्किल दौर आता है ना, जब मेरा परिवार मेरे साथ है मैं नहीं रोती हूँ। मुझे सिर्फ परिवार के सामने पता नहीं क्यों मुझे लगता है कि नहीं रोना नहीं है, सबको हिम्मत देनी है। और विदाई में भी मेरे साथ यही हो रहा था कि मुझे नहीं रोना, अगर मैं रोऊंगी तो मेरी मम्मी कैसे रहेगी, ठीक है। तो ये सोचकर मैं नहीं रोई थी, मेरे बहन भाइयों को दिखाने के लिए कि मैं नहीं रो रही। और आरती अपनी विदाई में इतना ज़्यादा रोई थी कि उसने पूरे गांव को ही रुला दिया था, बहुत ज़्यादा रोई थी। मतलब कम से कम तीन चार घंटे तक किसी को भी ये वो नहीं था कि हाँ हमें करना क्या है। लेकिन मैं जब विदा होके आई थी ना, तो मैंने इस तरीके से आई थी कि सब अपने पंद्रह बीस मिनट आधे घंटे के बाद में अपना अपना काम करने लगे या सो जाएं, क्योंकि नींद रहती है ना सबको, शादी की शादी ख़त्म होने के बाद ही शादी की नींद पूरी होती है। तो ऐसे ही कुछ मेरी विदाई थी। और यहाँ पर और ये जुहारी, जुहारी बोलते हैं हम लोगों के यहाँ पे, और मायके पक्ष के ज़्यादातर लेडीज़ जो होती ना वो आकर के ये जुहारी करती हैं। तो इसमें जितने भी लेडीज़ मेरे मायके पक्ष थी, पक्ष से थी, मेरे मायका पक्ष से, उन्होंने यहाँ पर जुआरी की है। और अब जो है ना, मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ कि यहाँ पर एक चीज़ मैं आप लोगों को पता है, मैं बताना तो नहीं चाहती थी लेकिन फिर भी बता देती हूँ कि मेरी मम्मी है ना, मेरी मम्मी भी मेरी विदाई में, मेरी शादी में इतना ज़्यादा इमोशनली नहीं टूटी थी जितना वो आरती की शादी में टूटी थी। मतलब जब मैं शादी होके आई थी तो मेरे पीछे से आरती रह गई थी। तो मम्मी को जैसे वो होता है ना कि वैसे दर्द तो होता है, तकलीफ़ तो होती है, हर एक माँ को होती है उसकी बेटी जब शादी होकर विदा होती है, लेकिन पीछे अपनी छाती को लगाने के लिए, अपने पास प्यार से बिठाने के लिए, अपने लाड लडाने के लिए एक और बच्चा रह जाता है, मतलब आरती रह गई थी, तो वो वाली बात नहीं थी। तो लेकिन जब आरती की विदाई हुई ना, तो मैं आपको क्या बताऊँ, मेरी मम्मी एकदम अंदर तक टूट चुकी थी। और आज भी आप देखते होंगे आरती के बाद, आरती की विदाई के बाद में आज तक मेरी मम्मी ना पहले जैसी नहीं है। मेरी मम्मी काफ़ी चिड़चिड़ी हो चुकी हैं, पहले जैसे मेरी मम्मी साइलेंट रहती थी, मतलब होता है ना कि हर एक चीज़ को समझती थी, चिल्लाती नहीं थी, वैसी नहीं है। और मैं आपको एक बात और बताऊं, ये मेरा जो भाई सामने दिख रहा है, जो मजाक कर रहा है, ये मेरा भाई भी अब हमारे बीच में नहीं है। मैं, मैंने बहुत कुछ खोया है, मैं आपको आज हकीकत बताती हूँ। मैंने जो आप देखते हो ना, उससे ज़्यादा मैंने बहुत कुछ खोया है। पिछले कई सालों में मैंने बहुत कुछ खोया है, लेकिन मैं आपके सामने अभी शेयर नहीं करूँगी। ये देखिए विदाई का समय आ चुका है और अब हो रहे हैं मायके वाले घर से विदा और अब से एक नया घर मेरा हो जाएगा, ठीक है। मैं अभी भी वॉइस देते टाइम भी काफ़ी इमोशनल हो रही हूँ इस चीज़ को देख करके कि कैसे कैसे किस तरीके से मिनटों में घर बदल जाते हैं, परिवार बदल जाते हैं और धीरे धीरे समय के साथ में फीलिंग्स भी बदल जाती हैं, है ना। सबके साथ होता है ऐसा। मैं जिस तरीके से अर्जुन को यहाँ पर देख रही हूँ, वैसे बहन भाई शादी नहीं होती तब तक तो वैसा ही रहते हैं जैसे कंवारे थे तब थे, मतलब क्या होता है ना, बचपन छोटे बच्चे थे वैसे ही। शादी होने के बाद में क्या पता धीरे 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 यार हर एक के साथ होता है, अपने बच्चों की सबकी फ़िक्र होनी शुरू होती है। मैं इस चीज़ को गलत नहीं मानती। चलो मैं भी किन बातों में घुस गई, अलग अलग बातें, अलग अलग वो होता है ना कि जैसे जैसे इमोशंस निकलते हैं बातें निकलती जाती हैं। तो चलो कोई बात नहीं, मैं मिलूँगी एक नए वीडियो के साथ में। इस वीडियो का एंड करेंगे और अपना ध्यान रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। और अगर आपको अपनी राय देनी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा, आपके क्या फीलिंग्स हैं, आपकी क्या राय है मेरे इस वीडियो के देख करके। मैंने कुछ गलत कहा हो तो मुझे माफ़ कीजिएगा। मैं आज अब काफ़ी, मुझे नहीं पता मैंने क्या क्या वॉइस दी है, लेकिन वो होता है ना कि आज सारी वॉइस मैंने दिल से दी है, ठीक है। तो चलिए फिर bye and take care, Radhe Krishna.